दोस्तों, सफल निवेशक बनने के लिए मिस्टर Warren Buffet एक बहुत ही शानदार एडवाइस देते हैं और कहते हैं कि if you want to become a successful investor then you don't have to be smarter than the rest, instead you have to be more disciplined than the rest. जिसका मतलब ये है कि अगर आप एक सफल निवेशक बनना चाहते हैं, अगर आप अपने निवेश से बेस्ट रिटर्न चाहते हैं, तो इसके लिए ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि आपको दूसरों से ज़्यादा स्मार्ट बनना होगा या फिर आपके पास इन्वेस्टमेंट की बेस्ट स्ट्रेटजी होनी चाहिए, ऐसा नहीं है। बल्कि होना ये चाहिए कि आप सबसे पहले अपने आप को मोर डिसिप्लिन यानी कि दूसरे लोगों से ज़्यादा डिसिप्लिन बनाएं, क्योंकि लॉन्ग रन में अगर आप डिसिप्लिन्ड हैं तो ही आप यहाँ पे अपने इन्वेस्टमेंट से बेस्ट रिटर्न कमा सकते हैं और wealth क्रिएट कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आप डिसिप्लिन नहीं हैं तो शॉर्ट टर्म में हो सकता है कि आप दूसरों से ज़्यादा पैसे बना ले, लेकिन लॉन्ग टर्म में डिसिप्लिन नहीं होने की वजह से आप वो सारे पैसे गंवा सकते हैं। तो इस बात का कोई भी सेंस नहीं है कि आप पैसे बनाएं, ज़्यादा पैसे बनाएं बट वो पैसे गंवा दें। सेंस इस बात में है कि आप जो पैसे बनाएं उसे अपने पास टिका सके, और इसके लिए ज़रूरी है कि आप अपने आप को डिसिप्लिन रख सके। और दोस्तों, यहाँ पे मिस्टर Warren Buffet का एक दूसरा बहुत ही फेमस कोट है जिसमें वे ये कहते हैं कि the secret to happiness is having low expectations. जी हाँ, यहाँ पे हैप्पीनेस यानी कि खुशी का जो सीक्रेट है वो है लो एक्सपेक्टेशंस। आप जितना ज़्यादा आपका एक्सपेक्टेशन यानी कि जो उम्मीद है दूसरों से या अपने आप से भी या फिर अपने इन्वेस्टमेंट से भी, वो जितना लो रहेगा आपके खुश रहने के उतने ही ज़्यादा चांसेस है। क्योंकि अगर आपके एक्सपेक्टेशंस हाई है, आप उम्मीद बहुत ज़्यादा की लगा रहे हैं और वहाँ पे अगर रिजल्ट कम आता है तो आप उस रिजल्ट से कभी खुश नहीं होंगे और इससे आपकी जो ओवरऑल हैप्पीनेस है, जो आपकी खुशी है, उस पर फर्क पड़ने वाला है। तो बहुत ही सिंपल, बहुत ही इफेक्टिव बात है कि अगर आप खुश रहना चाहते हैं तो आप उम्मीद कम से कम रखें। और दोस्तों, इसके बाद मिस्टर Warren Buffet का एक तीसरा फेमस कोट है जिसमें वे कहते हैं कि an idiot with a plan can beat a genius without a plan. जिसका मतलब ये है कि भले ही कोई मूर्ख हो, लेकिन अगर उसके पास एक ठोस प्लान है कि वो कहाँ जाना चाहता है, वो क्या करना चाहता है, वो क्या अचीव करना चाहता है और उसे हासिल करने का अगर उसके पास एक प्लान है और उस प्लान पे अगर वो लगातार काम करते जा रहा है तो भले ही वो मूर्ख हो, लेकिन एक निश्चित प्लान के साथ काम करने से वो यहाँ पे किसी भी एक जीनियस को बीट कर सकता है जिसके पास कोई प्लान नहीं है। जी हाँ, आप चाहे कितने भी टैलेंटेड हो, लेकिन अगर आप कोई एक प्लान नहीं बनाते हैं, मतलब आप ये तय नहीं करते हैं कि आपको क्या चीज हासिल करनी है एग्जैक्टली और उसे हासिल करने के लिए आपके पास का क्या कार्य योजना है, क्या प्लान है, अगर आप ये चीज नहीं करते हैं, डिसाइड ही नहीं करते हैं कि आपको जाना कहाँ है, कैसे जाना है, तो आप उस व्यक्ति से हमेशा हार जाएंगे, उस व्यक्ति से हमेशा जिसको पता है कि उसे कहाँ जाना है, जिसके पास प्लान है और जो अपने प्लान के ऊपर लगातार काम करता जा रहा है। तो दोस्तों, लॉन्ग टर्म में इस बात से फर्क नहीं पड़ता है कि आप कितने जीनियस हैं, बल्कि फर्क इस बात से पड़ता है कि आप किस प्लान के ऊपर काम कर रहे हैं। तो आज अगर आपके पास कोई प्लान है तो वेल एंड गुड, उस प्लान पे लगातार काम करते जाइए और इस मत सोचिए कि आप टैलेंटेड हैं नहीं हैं, आप स्मार्ट हैं या नहीं हैं, बस अपने प्लान के अकॉर्डिंग काम करते रहें। लेकिन अगर आपके पास प्लान नहीं है तो आप इमीडिएट ये तय करें कि आपका प्लान क्या होना चाहिए, आपको क्या-क्या चीज़ें हासिल करनी है और उस हासिल करने के लिए आप कैसे अपनी कार्य योजना बनाएंगे। और दोस्तों, इनकम को लेकर यहाँ पे मिस्टर Warren Buffet का एक बहुत ही फेमस कोट है जिसमें वे कहते हैं कि if you don't find a way to make money while you sleep you will work until you die. जिसका मतलब ये है कि अगर आप ऐसा कोई रास्ता नहीं बनाते हैं जिससे कि आप अगर आप काम नहीं भी कर रहे हैं, आप इवन अगर आप सो रहे हैं तब भी आप पैसे बना सकते हो, तो आपको पूरी उम्र जब तक आप जिएंगे तब तक हो सकता है आपको पैसों के लिए काम करना पड़ेगा। तो यहाँ पे इस कोट से लेसन ये है कि आप यहाँ पे अपने जो भी इनकम आज कमा रहे हैं उस इनकम का एक हिस्सा आप सेव करें, उसे प्रॉपर तरीके से समझदारी से अपने रिस्क को समझते हुए बिना लालच में आए डिसिप्लिन तरीके से इन्वेस्टमेंट करते रहे और उस इन्वेस्टमेंट से अपने लिए आमदनी का दूसरा जरिया बनाएं जिसे आप पैसिव इनकम भी कह सकते हैं। जी हाँ, जो पैसे हम काम करके कमाते हैं वो होता है हमारा एक्टिव इनकम, प्राइमरी इनकम, और जो पैसा हम इन्वेस्टमेंट के थ्रू कमाते हैं वो होता है पैसिव इनकम। और यहाँ पे मिस्टर Warren Buffet इसी पैसिव इनकम के ऊपर बात कर रहे हैं कि अगर आप प्रॉपरली इन्वेस्टमेंट नहीं करते हैं और इन्वेस्टमेंट से पैसे नहीं बनाते हैं तो आपको पूरी उम्र काम करना पड़ेगा। सिर्फ और सिर्फ पैसों के लिए आप काम करते रहेंगे और पैसे आएंगे, और जब आप काम करना बंद करेंगे तो पैसे नहीं आएंगे। और इस तरह से हो सकता है कि आपको पूरी उम्र जब तक आप जिएंगे तब तक आपको काम करना पड़े। तो यहाँ पे लेसन यही है कि आप अपने लिए पैसिव इनकम का रास्ता, आमदनी का दूसरा जरूर बनाएं। और दोस्तों, इसके बाद मिस्टर Warren Buffet का एक पांचवा फेमस कोट है जिसमें वे कहते हैं कि the rich invest their money first into assets instead of purchasing liabilities. जिसका मतलब ये है कि यहाँ पे जो अमीर लोग हैं, जो यहाँ पे सफल लोग हैं, जो वेल्दी लोग हैं, वे सबसे पहले अपने पैसे को किसी ऐसे एसेट में निवेश करते हैं, ऐसी संपत्ति बनाते हैं जहां से कि उनको इनकम मिल सके और उस इनकम से बाद में वो अपने लिए जो लग्जरी है, जो लायबिलिटीज है, वो खरीदते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मान लीजिए कि आप कोई कार परचेज करना चाहते हैं तो उस कार को परचेज करने के लिए आपके पास एक ऑप्शन है कि आप डायरेक्टली उस कार को परचेज कर लें। लेकिन एक दूसरा ऑप्शन ये है कि आपके पास जो अमाउंट है, जो पैसा है आपके पास कार को खरीदने के लिए, उस पैसे को आप सबसे पहले इन्वेस्ट करें। इन्वेस्ट मान लीजिए आप करते हैं किसी एक घर में और उस घर को आप किराए पे बाद में चढ़ा देते हैं और वहाँ से आपको इनकम आता है, तो उस किराए के इनकम से आप चाहें तो कार परचेज कर सकते हैं। इसके लिए आप एक थोड़े डाउन पेमेंट के साथ में आप एक लोन कर सकते हैं और लोन का जो ईएमआई है वो डायरेक्टली उस घर के जो रेंटल इनकम है उससे ही चला जाएगा। आपको अपनी जेब से कुछ भी खर्च नहीं करना पड़ेगा। इस तरह से आपका एक एसेट भी बन गया, एक प्रॉपर्टी भी बन गई जिसकी समय के साथ कीमत बढ़ेगी और वहीं पे जो आपकी लायबिलिटीज है, जो कार है, उसके लिए आपको बिल्कुल अपनी जेब से खर्च करने की जरूरत नहीं है। तो ये सीख है यहाँ पे इस कोट से। तो I hope कि ये जो पांचों कोट है आपको जरूर पसंद आए होंगे। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिए। अंत में इस वीडियो को देखने के लिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।